अरे किसी सामान की कमी तो नहीं रह गई। नकुल बेटा सब कुछ ले आया ना तू?
हाँ मम्मी, सब कुछ ले आया।
खुशी बेटा देख राधिका तैयार हुई या नहीं, लड़के वाले आते ही होंगे। जी मम्मी जी, देखती हूँ।
बस आधे घंटे में आ जाएंगे वो लोग।
कितना मर्जी तैयार हो ले, जो कमी इसमें है वो तो रहेगी ही ना। तो खुशी राधिका के कमरे में जाती है। वहाँ राधिका तैयार होकर शीशे के सामने बैठी है। वो बहुत सुंदर लग रही है। भाभी कैसी लग रही हूँ मैं? बहुत अच्छी लग रही हो, बस लड़के वाले तुम्हें देखने आते ही होंगे। हाँ भाभी, पता नहीं वो मुझे पसंद करेंगे भी या नहीं। अरे बिल्कुल करेंगे, क्यों नहीं करेंगे। अच्छा मैं चलती हूँ, मुझे बहुत से काम है। खुशी वहाँ से वापस आ जाती है। कैसी लग रही है मेरी बेटी? कितना भी तैयार हो ले, उसे लड़के वाले तो रिजेक्ट ही करेंगे। <laughs> अरे बोलती नहीं खुशी। हाँ मम्मी जी, बहुत अच्छी लग रही है, लड़के वाले मना ही नहीं कर पाएंगे। भगवान करे ऐसा ही हो।
अरे चिंता मत करो तुम अब।
अरे भाई सब लोग एक बार अच्छे से देख लो, कोई कमी नहीं रहनी चाहिए।
अरे क्यों बार बार परेशान हो रही हो, कोई कमी नहीं है, सब हो चुका है, अब आराम से बैठ जाओ, वो आते ही होंगे।
तो कुछ ही देर में बेल बजती है। लगता है आ गए हैं, चलो चलो जल्दी। गोमती और गोविंद दरवाजे पर जाते हैं। सामने मीना और महेश अपने बेटे रचित के साथ खड़े होते हैं। रचित और उसके मम्मी पापा राधिका को देखने आए थे। सब लोग बैठ जाते हैं और बातें कर रहे हैं।
अब भाई साहब बहुत बातें हो गईं, अब लड़की को भी बुला लीजिए।
हाँ बहन जी, अभी बुलाते हैं, जाओ खुशी उसे ले आओ।
अच्छा मैं तो ये कह रही थी भाई साहब, आपको तो पता ही है ना, अपने बिरादरी में लेन देन का तो रिवाज होता ही है।
हाँ बिल्कुल बहन जी, कोई समस्या ही नहीं है। मैंने तो राधिका से पहले ही पूछ लिया कि तुझे कौन सी कार लेनी है।
वहाँ मीना और महेश की आंखों में लालच साफ दिख रहा था।
अरे भाई साहब कैसी बातें करते हैं, कार राधिका ने थोड़ी ना चलानी है।
रचित से पूछिए ना आप।
<laughs> ये भी ठीक कहती हैं आप। अरे पहले लड़का लड़की बात तो कर लें आपस में, मिल तो लें, उसके बाद पूछेंगे ना। बेटा जी हमारे यहाँ तो लेन देन की बात पहले होती है और लड़का लड़की बाद में मिलते हैं।
तभी राधिका हाथ में चाय की ट्रे लिए हुए आती है और रचित उसकी तरफ देखता है तो उसे पता लगता है कि राधिका थोड़ा लंगड़ा कर चल रही थी और वो बहुत ही हैरान हो जाता है।
मम्मी पापा ये सब क्या है?
गोविंद और गोमती उसकी ये बात सुनकर परेशान हो जाते हैं। राधिका हाथ में ट्रे लिए वहीं खुशी के साथ रुक जाती है।
माफ कीजिएगा भाई साहब, वो मेरा बेटा थोड़ा गुस्से वाला है, उसे पता नहीं था।
अ, भाई साहब हमें जरा दो मिनट दीजिए, हम अभी आते हैं।
तो महेश, मीना और रचित उठकर थोड़ा साइड में चले जाते हैं और दोनों मिलकर रचित को समझाने लगते हैं। वहीं राधिका भी परेशान हो गई थी और उदास भी। भाभी देखिए ना, मुझे देखते ही उनका चेहरे का रंग उड़ गया, ये भी यूं ही चले जाएंगे ना भाभी?
नहीं राधिका, तुम चिंता मत करो, वो बात कर रहे हैं।
लेकिन कुछ ही देर में रचित शांत हो जाता है। वो तीनों वापस आकर वहीं बैठ जाते हैं। राधिका और खुशी भी वहाँ बैठ जाते हैं।
माफ कीजिएगा भाई साहब, आप तो समझते हैं ना, थोड़ा पता नहीं था राधिका के बारे में तो।
हाँ हाँ कोई बात नहीं भाई साहब, होता ही है। मैं कहता हूँ अब राधिका और रचित आपस में बात कर लें तो अच्छा रहेगा, आखिर जिंदगी तो इन्हें ही बितानी है साथ में।
हाँ बिल्कुल ठीक कहते हैं आप। खुशी बेटा इन दोनों को ले जा। तो खुशी उन दोनों को कमरे में ले जाती है और कुछ देर बाद वो दोनों आपस में बातें करके बाहर आते हैं। दोनों खुश थे। लगता है दोनों ही बहुत खुश हैं।
हाँ बहन जी, सही कहती हैं आप। तो बता रचित, हाँ है या ना?
<laughs> मम्मी मुझे देखकर आपको क्या लग रहा है?
बिल्कुल हाँ लग रही है, ये तेरी हाँ तो चेहरे से टपक रही है।
सब लोग हंसने लग जाते हैं और मेरी बेटी भी बहुत खुश है। मैं समझ गई, इससे पूछने की जरूरत ही नहीं है। तभी राधिका शर्माते हुए अपने कमरे में चली जाती है
बधाई हो सबको। हाँ हाँ बहुत बहुत बधाई।
और सब लोग आपस में गले मिलते हैं। राधिका और रचित का रिश्ता पक्का हो गया था। वहीं खुशी साइड में खड़े होकर चिढ़ रही थी क्योंकि वो राधिका को पसंद नहीं करती थी।
चलिए भाई साहब, अब हम चलते हैं, हमने सब बात भी कर ली है, लेन देन की भी हो गई।
हाँ एक और बात कहनी थी, शादी जरा जल्दी ही करेंगे।
हाँ भाई साहब, आपको तो पता ही है, आजकल के रिश्तेदार रिश्ता होते ही जल जाते हैं और रिश्ता तुड़वा देते हैं।
पर अभी तो राधिका फाइनल ईयर में ही है, पढ़ाई चल रही है।
अरे तो हम कौन सा किताबें फाड़ रहे हैं, हमारे घर आके पढ़ लेगी, हमें कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ बहन जी, वैसे सही है आपकी बात। मैं तो खुद चाहती हूँ जल्दी से जल्दी शादी हो जाए।
हम्म ठीक है, जैसे आपको सही लगे हमें बता दीजिएगा। चलिए भाई साहब, हमें इजाजत दीजिए, हम चलते हैं और शादी की तैयारियां भी शुरू कर दीजिए।
हाँ भाई साहब, अगले महीने ही शादी कर देंगे और चिंता मत कीजिए, आपकी बेटी भी बहुत खुश रहेगी हमारे घर में।
बिल्कुल, और हम लोकल ही तो हैं, जब मन किया मायके आ गई, जब मन किया ससुराल चली आई। हाँ बिल्कुल सही कहते हैं, हम भी अब शादी की तैयारियां शुरू कर देते हैं।
इसके बाद रचित और उसका परिवार वहाँ से चले जाते हैं। वहाँ खुशी और नकुल अपने कमरे में थे। मुझे तो हैरानी हो रही है, इसका रिश्ता कैसे पक्का हो गया।
अरे तुम क्यों चिढ़ती रहती हो, बेचारी तुम्हें तो कभी कुछ कहती ही नहीं है मेरी बहन।
तुम ज्यादा पक्ष मत लो इसका, इतने अच्छे घर में रिश्ता हुआ है पर मुझे लगता नहीं है कभी खुश रहेगी।
क्यों ऐसे गलत बोल रही हो तुम, ये तो उसकी किस्मत है। मेरी बहन तुमसे ज्यादा सुंदर है, इसीलिए तुम उससे जलती हो, है ना? <laughs>
कुछ भी बकवास, मुझे तो समझ में नहीं आ रहा एक अच्छा खासा लड़का एक लंगड़ी से रिश्ते के लिए हाँ कैसे कह सकता है। कुछ तो गड़बड़ है।
अरे कुछ गड़बड़ नहीं है, वो लोग बहुत अच्छे हैं, उनकी सोच ऊंची है।
अच्छा कोई बात नहीं, देख लेंगे। वहीं गोमती और गोविंद वहीं हॉल में बैठे थे। दोनों काफी खुश थे। इतने अच्छे लोग थे,
हाँ गोमती, अभी भी दुनिया में बहुत से अच्छे लोग हैं, हमारी बेटी को देखते ही पसंद कर लिया।
क्यों ना करते, हमारी बेटी है ही इतनी सुंदर। वो पहले वाले तो लोग ही बेकार थे जो आए थे राधिका को देखने।
हाँ सही कहती हो, मैं तो बहुत ही खुश हूँ, हमारी बेटी का रिश्ता इतने अच्छे घर में जो हुआ है।
बस अब सारे फर्ज पूरे हो जाएंगे, भगवान करे खुश रहे मेरी बेटी हमेशा। तभी गोविंद की नजर वहां सोफे पर पड़े फोन पर जाती है।
अरे ये फोन लगता है मीना जी का है।
हाँ, वो भूल गए होंगे।
अभी उनको फोन करके कहता हूँ।
अरे नहीं, रहने दीजिए, ऐसे उन्हें बुलाना अच्छा नहीं लगेगा।
तो ऐसा करता हूँ, मदन को कह देता हूँ, वो दे आएगा।
हाँ, उसको घर का एड्रेस दे दो, वो दे आएगा। तो गोविंद मदन को बुलाता है और उसे रचित के घर का एड्रेस दे देता है।
बेटा ये फोन मीना जी का है, ये जाकर उनके घर दे आ। ठीक है साहब।
और मदन वहां से चला जाता है। वहां रचित और उसके मम्मी पापा भी घर पहुंच चुके थे और सब बैठकर बातें कर रहे थे।
<laughs> मम्मी आप तो बड़ी ही होशियार हैं।
हाँ, आजकल की तो दुनिया ही ऐसी है, होना ही पड़ता है बेटा।
तू तो आज मरवा ही देता रचित, बचा लिया तेरी माँ ने। पर आपने ये लंगड़ी लड़की ढूंढी कहाँ से?
बस ये मत पूछ, खजाना ढूंढा है हमने तो, और ढूंढने से तो भगवान भी मिल जाते हैं।
शुक्र है रचित को वही ये बात समझ में आ गई, वरना ये भी हाथ से जाते।
अरे मेरा बेटा है, बहुत समझदार है। बस अब तो फटाफट शादी हो जाए, कार आए, गहने आए और फिर हम इनको करेंगे बाय बाय।
<laughs> मम्मी बड़ा अच्छा प्लान बनाया आपने, मुझे तो लगा सारी जिंदगी इसी लंगड़ी लड़की के साथ निकालनी पड़ेगी।
अरे नहीं, मैं कोई पागल थोड़ी हूँ, तेरी दुश्मन थोड़ी ना हूँ।
बस हमें तो इससे शादी करनी है, कार लेनी है, गहने और पैसे, और फिर
फिर बस इसे तलाक देना है।
और फिर मैं एक अच्छी लड़की से शादी करूंगा जो लंगड़ी ना हो।
और सब लोग आपस में हंसने लग जाते हैं। तभी अचानक रचित की नजर वहां गेट पर खड़े मदन पर जाती है। मदन भी बहुत हैरान होकर दरवाजे पर खड़ा था और उसने इन सब की बातें सुन ली थी। अगले एपिसोड में हम देखेंगे कि क्या राधिका इन चालबाज लोगों से बच पाएगी, क्या मदन अपनी ईमानदारी से राधिका को बचा पाएगा, या फिर राधिका की किस्मत में कुछ और ही लिखा था। लास्ट एपिसोड में आपने देखा कि राधिका को सही से चलने में दिक्कत होती थी। रचित और उसका परिवार राधिका का रिश्ता लेकर आए थे और उनका रिश्ता भी पक्का हो जाता है। वहीं रचित और उसके मम्मी पापा अपने घर पर बैठकर राधिका का मजाक उड़ाते हैं और पता लगता है कि वो सिर्फ पैसे और कार के लालच में ये शादी करना चाह रहे थे। वहीं उनकी सारी बातें राधिका के घर का नौकर मदन सुन लेता है। अब आगे।
आ, अरे मदन, आ, आना। मुझे नहीं आना। अरे जैसा तुमने सुना वैसा कुछ भी नहीं है मदन। अब मुझे आप लोगों की असलियत पता चल गई है। अच्छा है जो साहब ने मुझे फोन देने के लिए भेज दिया।
अरे हाँ, मैं तो मेरा फोन वहीं भूल गई थी। मदन तुम अंदर तो आओ, बात तो सुनो।
मुझे कुछ भी नहीं सुनना, अब मैं सब जाकर साहब को बता दूंगा।
तभी महेश अपनी जेब से एक नोट की गड्डी निकालता है और उसे हिलाने लगता है।
सोच ले मदन अभी भी।
नोट की गड्डी देकर मदन का ईमान भी डगमगा जाता है।
कितने हैं साहब? पूरे बीस हजार हैं, देख ले अब। ठीक है साहब, इतने में तो मैं कुछ भी करूंगा। बड़ा समझदार है, बस अपनी जुबान पर ताला लगा कर रखना। हाँ साहब, मैं बहुत ईमानदार हूँ, जुबान दे दी तो दे दी, किसी को नहीं बताऊंगा।
बस हम भी तेरी सेवा करते रहेंगे।
ठीक है, धन्यवाद साहब, अब चलता हूँ, ये लीजिए फोन।
फिर मदन उनको फोन देकर वहां से वापस लौट आता है और वो घर आकर किसी को कुछ भी नहीं बताता। वो काफी खुश भी था।
क्या बात है मदन, तू बड़ा खुश लग रहा है। हाँ साहब, उन्होंने बहुत अच्छे से बात की मुझसे, बहुत ही अच्छे लोग हैं सच में।
हाँ एकदम सही कहता है तू, हमारी बेटी की तो किस्मत ही खुल गई। हाँ साहब।
लेकिन मदन की इस बेईमानी की सजा राधिका और उसके परिवार को मिलने वाली थी। तो धीरे धीरे वक्त बीता और रचित की राधिका से शादी भी हो रही थी और राधिका की विदाई का समय चल रहा था। विदाई के वक्त।
बेटी ससुराल में अच्छे से रहना, खुश रहना, शिकायत मत लेकर आना।
<laughs> हाँ पापा, आप चिंता मत कीजिए। अपनी सास ससुर को माँ बाप का दर्जा देना बेटी, और सबको खुश रखना। ठीक है मम्मी। राधिका की विदाई के समय उसके मम्मी पापा रोते हुए उसे गले लगाते हैं और राधिका फिर रचित के साथ कार में बैठ जाती है।
भाई साहब, आप वो सारा सामान और कार घर पहुंचा दीजिएगा।
बहन जी चिंता मत कीजिए, सब सामान पहुंच जाएगा। ठीक है, अब तो हमें कोई चिंता ही नहीं है, सब अच्छे से हो गया।
शादी करके राधिका अपने ससुराल पहुंच जाती है तो राधिका को लंगड़ाते हुए चलते देखकर कुछ मेहमान राधिका का मजाक उड़ाते हैं।
अरे ये लड़की तो लंगड़ी है। <laughs> लगता है रचित में कोई कमी है। हाँ, ऐसे तो लंगड़ी लड़की से कौन शादी करता है। ए, तुम सब ज्यादा बकवास मत करो, मेरे बेटे में कोई कमी नहीं है।
रचित गुस्से में अपनी पगड़ी उतारकर फेंक देता है।
आप लोग यहाँ मेहमान बनकर आए थे और चुपचाप खाकर यहाँ से चलते बनिए, दफा होइए मेरे घर से।
ये सब देखकर राधिका हैरान हो जाती है, लेकिन राधिका को एक पल के लिए खुशी भी हुई। कितने अच्छे हैं रचित जी, मेरे लिए इन सबसे लड़ रहे हैं। रचित गुस्से में अपने कमरे में चला जाता है। सब मेहमान भी वहाँ से चले जाते हैं।
अरे बेटा कहाँ जा रहा है, ये रस्में तो पूरी कर ले रचित।
मम्मी मुझे कुछ भी नहीं करना है, एक तो आपने मेरी बिना पसंद की शादी करा दी इस लंगड़ी से, ऊपर से अब रस्में और करो।
अरे बेटा ऐसे नहीं बोलते, चल जा तू आराम कर ले।
ये सुनकर राधिका के भी होश उड़ गए थे। वो हैरान थी कि उसके साथ ये क्या हो गया था। अभी तो काफी कुछ देखना बाकी था।
बेटा राधिका तू बुरा मत मानना, लोगों की बातें सुनकर रचित को गुस्सा आ गया, पर वो ऐसा नहीं है।
कोई बात नहीं मम्मी जी, मैं समझ सकती हूँ।
चलो मैं तुम्हें तुम्हारे कमरे में ले जाती।
तो मीना राधिका को उसके कमरे में ले जाती है तो वो देखती है कि कमरा तो बिल्कुल भी सजा हुआ नहीं था। मम्मी जी, ये कमरा तो बिल्कुल सूना लगता है।
हाँ राधिका, ये तुम्हारा ही कमरा है, अब से तुम यहीं रहोगी।
क्या मतलब मम्मी जी, और रचित जी कहाँ हैं?
अरे वो यहाँ थोड़ी ना रहेगा, वो अपने कमरे में है। अभी तो उसने कहा वो तुमसे शादी नहीं करना चाहता था।
पर आप तो कह रही थी कि
<laughs> अरे तो खुद को देख और उसे देख, तेरी शक्ल का क्या करें, पैर तो टेढ़ा ही है ना। मेरा बेटा तो परफेक्ट है, उसे तो कोई ना कोई मिल ही जाएगी।
<laughs> तो मम्मी जी, आपने फिर मेरी शादी क्यों कराई, क्यों रिश्ते के लिए हाँ की? <laughs>
अरे अब इसमें समझने वाली बात क्या है, सीधा सा मतलब है हमें पैसे और कार चाहिए थी सो हमें मिल गई।
और इन सब चीजों के लिए आपने मेरी जिंदगी खराब कर दी।
हमें इन सबसे कोई फर्क नहीं पड़ता, और वैसे भी तेरी जिंदगी तो खराब ही है और खराब ही रहेगी।
क्या मतलब मम्मी जी, मैं लंगड़ी हूँ इसका मतलब मेरी जिंदगी खराब है?
बिल्कुल, तुझे ना कोई अच्छा लड़का मिल सकता है ना मिलेगा। रचित अब नाम का ही सही पर है तो पति ही ना।
शर्म आनी चाहिए आपको, भगवान न करे कल को आपका बेटा लंगड़ा हो जाए तो आप क्या करेंगे?
अब जुबान मत लड़ा मुझसे, मेरे बेटे को भला क्यों कुछ होगा, चल सो जा अपने कमरे में।
जब आपने मुझे बहू माना ही नहीं है तो मुझे यहाँ रहना भी क्यों है?
तो ठीक है, दरवाजे खुले हैं, जा वापस अपने मायके चली जा। तेरे माँ बाप तो वैसे भी तेरी हालत ऐसे देखकर मर जाएंगे, सोच ले।
तो राधिका सोचने लगती है कि अगर उसके मम्मी पापा को ये सब पता लगा तो उनकी कितनी बुरी हालत होगी।
जब उनको पता लगेगा कि अभी शादी हुए चौबीस घंटे भी नहीं हुए और उनकी बेटी ससुराल से वापस आ गई है तो वो कैसे सहेंगे। फिर भी तू जाना चाहती है तो जा।
राधिका दुखी होकर वहीं खड़ी रहती है।
क्या हुआ, जाना?
मैं नहीं जाऊंगी। राधिका उस कमरे में जाती है और दरवाजा बंद कर लेती है और जोर जोर से रोने लगती है। <laughs> भगवान, मेरे साथ ही ये सब क्यों हुआ है? मेरे शरीर की कमी से मैं ये सब भुगत रही हूँ, अब मैं क्या करूँ? अगले दिन सुबह।
बेटा, तेरे ससुराल में पग फेरे की रस्म है, तुझे राधिका को लेकर तेरे ससुराल जाना है।
मम्मी आपका दिमाग तो ठीक है ना, मैं कहीं नहीं जाने वाला।
बेटा ऐसे नहीं बोलते, अब ये सब नाटक तो तुझे कुछ दिन करना ही पड़ेगा।
हाँ बेटा, अभी एक ही दिन तो हुआ है शादी को, अभी हम राधिका को भेज नहीं सकते, कुछ दिन और झेल ले। ठीक है, चला जाऊंगा इस आफत को लेकर।
तो कुछ देर बाद रचित राधिका के साथ उसके घर पहुंच जाता है। राधिका के मम्मी पापा बहुत खुश हो जाते हैं। बेटा कैसी है तू, कैसा रहा ससुराल में पहला दिन? बहुत अच्छा था मम्मी, मैं बहुत खुश हूँ।
बहुत अच्छी बात है बेटा। जीजा जी कैसा लग रहा है शादी करके? बस आप तो जानते ही हैं। हाँ हाँ, तो बताइए फिर कहाँ घूमने जा रहे हैं? मेरा मतलब शादी के बाद घूमने तो जाते हैं ना? अच्छा, हनीमून के बारे में हमने अभी कुछ सोचा नहीं है, जहाँ भी राधिका कहेगी वहीं चलेंगे।
राधिका रचित को देखती है और हैरान होती है कि रचित कितनी अच्छी एक्टिंग कर रहा है। मैं तो कहती हूँ कश्मीर चले जाओ, हम भी शादी के बाद वहीं गए थे, बहुत ही अच्छी जगह है।
हाँ बेटा, स्वर्ग है भारत का। हाँ मम्मी जी, सोचते हैं।
तो शाम के वक्त राधिका रचित वापस घर आ जाते हैं। रचित जी, इतनी अच्छी एक्टिंग कहाँ से सीखी है आपने? रचित गुस्से में उसके बाल पकड़ लेता है।
मेरे सामने इस तरीके से बात करने की जरूरत नहीं है।
बहुत जुबान चलती है इसकी।
तो राधिका भी रचित के हाथ को धक्का दे देती है। और जो आपने मेरे साथ किया है वो अच्छा था? आप सब लोगों ने मिलकर मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी।
तो क्या करूं फिर? और वैसे भी तुम किसी लायक नहीं हो, जाकर मर क्यों नहीं जाती लंगड़ी कहीं की।
मैं तो शरीर से अपाहिज हूँ, आप लोगों की तो सोच अपाहिज है। भगवान आपको इसकी सजा जरूर देगा। तो रचित गुस्से में राधिका को एक थप्पड़ लगा देता है।
मैंने कहा ना, मेरे सामने इस तरीके से बात मत करना, वरना दूसरी टांग भी तोड़ दूंगा।
राधिका बेचारी रोती रहती है और अपनी किस्मत को कोसती रहती है। न जाने आगे उसकी किस्मत में और क्या लिखा था। लास्ट एपिसोड में आपने देखा कि राधिका शादी करके ससुराल पहुंचती है तो उसे रचित का नया रूप देखने को मिलता है। लोग भी उसका मजाक उड़ाते हैं। ससुराल में उसे एक पुराना कमरा रहने के लिए दे देते हैं। राधिका जब अपने घर पर रचित का नाटक देखती है तो वो परेशान होकर रचित और उसके परिवार को भला बुरा कहती है और गुस्से में रचित राधिका को एक थप्पड़ लगा देता है। अब आगे।
अब खड़े खड़े मेरा मुंह क्या देख रही है, जाकर घर का काम कर ले कोई।
बड़ी ही ढीठ लड़की है, थप्पड़ खा।
कर भी यहीं खड़ी है। खैर, हमें क्या लेना।
हाँ, हमें जो लेना था वो तो मिल ही गया, आगे भी मिलेगा।
राधिका रोते हुए वहाँ से चली जाती है। कई दिनों तक यही चलता रहता था। ये रोज का काम हो गया था। रचित और उसका परिवार राधिका की बेइज्जती करते रहते थे। तभी एक दिन मीना राधिका की मम्मी को फोन करती है।
हाँ बहन जी, आप कैसी हैं?
मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप बताइए।
मैं भी ठीक हूँ और आपकी बेटी भी बहुत खुश है।
अच्छा?
मैंने तो इसलिए फोन किया था कि तीज का त्योहार आ रहा है।
हाँ, बस आज से तीन दिन बाद ही है।
तो हमारे रिवाज ये है कि बहू के मायके से कपड़े आते हैं और बाकी मिठाई और फ्रूट जो भी आप देना चाहो, और शगुन तो आपकी इच्छा पर है, वो आप देख लेना।
अच्छा ठीक है बहन जी, हमारे तो ऐसा कोई रिवाज नहीं है पर।
अच्छा, लेकिन अब आपने बेटी दी है तो रिवाज तो हमारे ही चलेंगे ना।
जी जी बिल्कुल सही कह रही हैं आप। तभी वहाँ पर राधिका भी आ जाती है।
आपकी बेटी भी आ गई है, ऐसा करना इसके लिए तो महंगी सी साड़ी या सूट ही ले आना। अब नई ब्याही हुई लड़की है, सुंदर कपड़े पहनेगी।
बिल्कुल बिल्कुल।
अब अपनी बेटी को तो अच्छा ही देंगी आप, हमें तो चलो जैसा भी दे देना।
नहीं बहन जी, ऐसी बात नहीं है, मैं आज ही सब ले आऊंगी। जरा राधिका से बात करवा दीजिए।
हाँ अभी करवाती हूँ।
तभी मीना राधिका को प्यार से बुलाने का नाटक करती है।
राधिका बेटी, तेरी मम्मी का फोन है, ये ले बात कर ले।
और अचानक से मीना फोन काट देती है और स्विच ऑफ कर देती है।
अरे कट गया। <laughs> ओहो, चलो दोबारा कर लेना।
मम्मी जी, आप मेरे साथ ऐसा क्यों कर रही हैं?
तुझे दुख देने में बड़ा मजा आता है मुझे।
अगले दिन रविवार था। राधिका सबको नाश्ता करवा रही थी।
मैं सोच रहा था आज राधिका को थोड़ा आराम करने देते हैं और दिन का खाना बाहर जाकर खाते हैं। हाँ क्यों नहीं, चलो राधिका जाओ, तुम टाइम से तैयार हो जाना।
राधिका ये सुनकर खुश हो जाती है। लगता है ये लोग मुझे धीरे धीरे अपना लेंगे। तो दोपहर में राधिका तैयार होकर आती है।
चलो हम सब लोग चलते हैं, बैठो कार में।
चारों लोग कार में जाकर बैठ जाते हैं। रचित कार चलाता है। थोड़ी देर में राधिका देखती है कि कार तो उसी के घर के आगे रुक गई है।
आई बड़ी बाहर खाने वाली, इतनी तेरी औकात है क्या?
तुझे क्या लगता है मैं लंगड़ी पर पैसे खर्च करूंगा? जब कोई लड़की इस लायक होगी तो उसे लेकर जरूर जाऊंगा।
अभी तो हम तेरे घर पर ही खाएंगे।
घटियापन की भी हद होती है मम्मी जी।
अपने मायके में आकर ज्यादा उछल मत, वरना यहीं तेरी ऐसी तैसी कर दूंगा।
अब चल बाहर, नाटक शुरू करो सब लोग।
तो ये सब बिन बुलाए मेहमान बनकर राधिका के घर में घुस जाते हैं। अरे आप सब,
क्या बात है, आप खुश नहीं हुए हमें देकर?
नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है, अचानक से देखा तो बस।
हाँ बहन जी, राधिका को आपकी बहुत याद आ रही थी तो हमने सोचा इसे ले ही आते हैं।
वहीं नकुल और खुशी ये देखकर चिढ़ जाते हैं। इन लोगों को तो शर्म ही नहीं है, राधिका को याद आई थी तो सबको आने की क्या जरूरत थी।
भुक्कड़ लोग लगते हैं, ये खाने आए होंगे।
हाँ, अब सारा काम मुझे ही करना पड़ेगा ना, मुंह उठाकर आ जाते हैं। अब ये रोटी खाए बिना हिलेंगे नहीं। मम्मी पापा कहाँ हैं? बेटा पापा तो बाजार गए हैं।
अच्छा कोई बात नहीं, हम तो यही हैं, तब तक आ जाएंगे भाई साहब।
हाँ हाँ, मैं इनको फोन करके बुला लूंगी।
कोई बात नहीं बहन जी, आराम से बुला लेना, अब हम शाम को ही जाएंगे यहाँ से, अब अपना ही घर है, शर्म किस बात की।
हाँ हाँ, बिल्कुल सही कहती हैं, आपका ही है। राधिका अंदर से बहुत ही दुखी थी, लेकिन वो अपना दुख बाहर नहीं निकाल सकती थी क्योंकि वो अपने मम्मी पापा को दुखी नहीं करना चाहती थी।
अच्छा बहन जी, आप कल कह रही थी तीज वाला सामान आप ले आएंगी, ले आई क्या?
हाँ जी, मैं ले आई हूँ, आइए दिखाती हूँ।
हाँ हाँ दिखाइए, अब आए हैं तो ले ही जाएंगे, दो दिन बाद फिर आपको आना पड़ेगा, क्या फायदा।
तभी गोमती एक काफी सुंदर सूट दिखाती है। ये देखिए, मैं राधिका के लिए लाई हूँ, ये कैसा है?
अरे ये तो बहुत ही अच्छा है, ऐसा करते हैं ये मैं रख लेती हूँ, आप राधिका को दूसरा ला देना।
लेकिन बहन जी, ये तो लड़कियों के पहनने का है।
अरे आप क्या मुझे बूढ़ी कह रही हैं?
नहीं नहीं, मेरा वो मतलब नहीं था, पर
तो बस फिर ये तो मैं ही लूंगी।
वहाँ राधिका अपनी भाभी खुशी के पास जाती है जो किचन में काम कर रही थी। भाभी, मुझे भी बताइए क्या करूं? कुछ करने की जरूरत नहीं है। क्या हुआ भाभी, आप मुझसे नाराज हैं क्या? नहीं, तुम जाओ यहाँ से, मैं खुद करूंगी सब। लेकिन मैं तो आपकी मदद करवाने आई थी। एक तो तुम सब लोग यहाँ पर खाना ठूसने आ गए हो, मेरे भाग का काम बढ़ाने, अब मदद क्या करवाओगी? भाभी, आप ऐसी क्यों बात कर रही हैं? मुझे भी नहीं पता था कि हम यहाँ आ रहे हैं। तुम रहने दो, बिना पते की ही आ गई क्या? मैं सच कह रही हूँ भाभी, ये लोग अचानक से ही यहाँ आ गए। खैर, राधिका दुखी होकर वहाँ से चली जाती है। दोपहर का खाना खाने के बाद शाम को राधिका और उसके ससुराल वाले भी वापस घर पहुंच जाते हैं। राधिका की शादी को तीन महीने हो गए थे और वो कुछ दिन के लिए अपने मायके जाना चाहती थी। मम्मी जी, तीन महीने हो गए हैं शादी को, मैं अब कुछ दिनों के लिए अपने मम्मी पापा के पास जाना चाहती हूँ।
हाँ जा जा, तुझे कौन रोक रहा है?
ठीक है मम्मी जी, मैं पापा को फोन कर देती हूँ, मुझे लेने आ जाएंगे।
नहीं नहीं, तुम्हारे पापा को यहाँ बुलाने की कोई जरूरत नहीं है, खामखा चाय पिलानी पड़ेगी।
किसी को बुलाने की जरूरत नहीं है, मैं अपने आप छुड़ाऊंगा तुम्हें।
ठीक है, मैं अपनी पैकिंग कर लेती हूँ, दस पंद्रह दिन में आ जाऊंगी।
दस पंद्रह दिन बाद देखेंगे।
क्या मतलब मम्मी जी?
अरे दस पंद्रह दिन तो आराम से रहे, फिर से आ जाना।
ठीक है। तो राधिका अपनी सारी पैकिंग कर लेती है और शाम के वक्त रचित राधिका को उसके मायके छोड़ आता है। पंद्रह दिन होने के बाद राधिका वापस ससुराल जाने के लिए रचित को कॉल करती है। कॉल पर, रचित जी, मुझे आए पंद्रह दिन हो गए हैं और हमने एक बार भी बात नहीं की है।
तो मैं क्या करूं, मुझे तुमसे बात ही नहीं करनी है।
ठीक है, पर मुझे लेने आ जाइए।
क्यों?
क्यों मतलब? मुझे वापस आना है।
मैं तो नहीं आऊंगा, और तुम आकर करोगी भी क्या, वहीं रहो।
इतना कहकर वो फोन काट देता है। राधिका परेशान हो जाती है और वो अपनी सास मीना को फोन करती है। कॉल पर, मम्मी जी, रचित जी को कहिए ना मुझे लेने आ जाए, मुझे पंद्रह दिन हो गए हैं।
वहीं रहो, अब यहाँ आने की जरूरत नहीं है, हम तो तुम्हारे जाने का ही इंतजार कर रहे थे।
और इतना कहकर मीना भी फोन काट देती है। अब राधिका काफी परेशान हो गई थी, लेकिन कहती भी किससे। पांच दिन बाद राधिका उदास होकर बैठी थी। क्या हुआ बेटी? कुछ नहीं मम्मी, मैं सोच रही थी मुझे यहाँ आए बीस दिन हो गए हैं, अब ससुराल वापस चली जाती हूँ। हाँ बेटी, इतने दिन ही मायके में रहते हैं, अब तो जाना चाहिए तुझे। रचित को बोल दे आ जाएगा। वो थोड़ा काम में व्यस्त है, मैं खुद चली जाती हूँ। नहीं, पहली बार तो तुम मायके आई हो तो ऐसे कैसे चली जाओगी? कोई बात नहीं मम्मी, तेरे पापा छोड़ आएंगे तुझे। ठीक है मम्मी। तो अगले दिन गोविंद अपनी बेटी राधिका को लेकर उसके ससुराल पहुंच जाता है और दरवाजे की बेल बजाता है, लेकिन कोई दरवाजा नहीं खोलता।
अरे कोई दरवाजा क्यों नहीं खोल रहा?
लगता है सब सो रहे हैं।
इस वक्त कौन सोता है? फोन करता हूँ।
तो गोविंद महेश और रचित को फोन करता है, पर कोई फोन नहीं उठाता और मीना का फोन भी बंद आ रहा था। वो बार बार बेल बजाते हैं और तभी अचानक दरवाजा खुलता है, लेकिन दरवाजे पर कोई अनजान आदमी था।
क्या मतलब? आप कौन है और यहाँ क्या कर रहे हैं? पिछले दस दिन से मैंने ये घर किराए पर लिया हुआ है, मैं यहीं रह रहा हूँ। आप कहना क्या चाहते हैं? ये घर तो महेश जी का है ना? भाई साहब, ये घर पिछले दस सालों से किराए पर ही दिया जा रहा है और यहाँ नए नए लोग आते जाते रहते हैं, वो भी कभी आए होंगे।
ये सुनकर गोविंद के पैरों तले जमीन खिसक जाती है और राधिका भी हैरान परेशान हो जाती है। आखिर उनके साथ ये सब क्या हो रहा था? कोई मजाक था क्या धोखा? ये तो हमें आगे ही पता लगने वाला है। लास्ट एपिसोड में आपने देखा कि राधिका के ससुराल वाले बिना बुलाए मेहमान बनकर राधिका के घर चले जाते हैं, जहां राधिका की भाभी भी काफी चिढ़ जाती है। वहीं जब शादी के तीन महीने बाद राधिका मायके रहने के लिए आती है तो बीस दिन तक उसे रचित लेने नहीं आता और जब राधिका के पापा उसे उसके ससुराल छोड़ने जाते हैं तो वो देखते हैं कि उस घर में कोई अनजान आदमी ही किराए पर रह रहा था और राधिका के ससुराल वाले गायब थे। अब आगे पापा, ये सब क्या है? मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा।
बेटी चिंता मत करो, समझ तो मुझे भी कुछ नहीं आ रहा।
अब हम क्या करें?
अभी तो फिलहाल घर चलते हैं, फिर देखते हैं क्या करना है।
तो गोविंद अपनी बेटी राधिका को लेकर वापस घर आ जाता है। गोमती उसे देखकर हैरान हो जाती है। अरे ये क्या, आप वापस कैसे आ गए? सब ठीक तो है ना?
हमें तो खुद कुछ समझ में नहीं आ रहा। क्या हुआ पापा, आप तो राधिका को छोड़ने गए थे ना? गया तो था, लेकिन वहां तो कोई और ही शख्स रह रहा है।
कोई और से आपका क्या मतलब है?
उसने बोला ये घर तो पिछले दस सालों से किराए पर दिया जा रहा है, पिछले पंद्रह दिन से वो वहीं रह रहा है।
हे भगवान, ये सब क्या है? मुझे तो पहले ही शक हो गया था कि ये लोग सही नहीं है। शक्ल से ही बेईमान लोग थे, मैं तो कहती ही थी। तभी राधिका रोने लग जाती है। बेटी रो मत, सब ठीक हो जाएगा, चिंता मत कर। नहीं मम्मी, कुछ ठीक नहीं होगा, मुझे तो पता था ये लोग ऐसे ही हैं।
तूने हमें पहले क्यों नहीं बताया?
मुझे लगा आपको चिंता हो जाएगी, इसलिए नहीं बताया। इसके बाद राधिका सबको अपने ससुराल वालों की सच्चाई बता देती है, जिसे सुनकर सब लोग बहुत हैरान हो जाते हैं।
पापा, मैं तो कहता हूँ हमें पुलिस कंप्लेंट कर देनी चाहिए। नहीं बेटा, अभी तीन महीने पहले ही तो शादी हुई है, हमें उनसे बात करनी चाहिए, क्या पता कुछ हल हो जाए।
हाँ बेटा, कई बार ससुराल वाले लड़की को पसंद नहीं करते, लेकिन धीरे धीरे सब ठीक हो जाता है।
हाँ, हमें थोड़े दिन इंतजार करना चाहिए, हो सकता है उनका कोई फोन आ जाए।
राधिका अब मायके में ही रहने लगी थी और वो काफी दुखी भी थी। वहीं गोविंद रोज राधिका के ससुराल वालों को फोन करता था, लेकिन कोई फोन नहीं उठाता था। पापा, ये लोग अब कभी वापस नहीं आएंगे, ये गायब हो गए हैं।
ऐसा क्यों बोल रही है तू?
मैं जानती हूँ पापा, वो बहुत लालची हैं, उन्हें सिर्फ हमसे पैसा और कार चाहिए थी और वो लेकर चले गए हैं।
ऐसा नहीं है बेटा, मान लिया वो बहुत लालची है, लेकिन वो इसी शहर में है, बस घर बदल लिया होगा।
बेटी, तू चिंता मत कर, तेरी किस्मत में कुछ इतना बुरा भी नहीं लिखा होगा, मुझे ईश्वर पर विश्वास है। हाँ मम्मी, मैं बस फिर से अपनी पढ़ाई पर ध्यान दे रही हूँ, जो भी होगा वो मेरी किस्मत है। तभी कुछ दिन बाद गोविंद फिर से राधिका के ससुराल में फोन करता है और इस बार महेश फोन उठा लेता है।
भाई साहब क्या हुआ, इतने दिन हो गए आपकी कुछ खबर नहीं है। राधिका को भी यहाँ आए एक महीना होने को आया है। अरे भाई साहब क्या बताऊं, जिंदगी में इतनी समस्याएं चल रही हैं, हम तो घर छोड़ चले गए। वो तो सब ठीक है, लेकिन राधिका भी तो आपकी बहू है, कुछ तो खैर खबर दी होती, हम बहुत परेशान हैं। अरे आपकी परेशानी तो बेवजह है, हम जानते हैं ना हम कैसे हैं, तो हम भी समझी हैं, आप हमसे बात तो करते, ऐसा भी क्या हो गया।
तभी महेश के हाथ से मीना फोन ले लेती है।
<laughs> बस भाई साहब क्या बताएं, अचानक से इनके काम में इतना घाटा लग गया तो हम तो किराए तक के पैसे नहीं दे सके।
लेकिन आपने हमें कभी बताया नहीं कि वो घर आपका नहीं बल्कि किराए का है।
बस हमें लगा अगर बता दिया तो हमें रचित के लिए राधिका जैसी अच्छी लड़की नहीं मिलेगी। बस मेरी बहू का ध्यान रखिएगा आप।
आप चिंता मत कीजिए, राधिका बिल्कुल ठीक है, हम कोई मदद कर सके तो जरूर बताइएगा।
देख लीजिए भाई साहब, अगर कुछ पैसों का बंदोबस्त हो जाए तो बाकी हम राधिका को भी लेने आ जाएंगे।
ठीक है बहन जी, मुझसे जितना भी होगा मैं अकाउंट में ट्रांसफर करवा दूंगा आपके।
ठीक है भाई साहब, हम भी आते हैं कुछ दिनों में राधिका को लेने। रचित की भी बहुत बुरी हालत है उसके बिना।
तभी अचानक बीच में ही फोन अपने आप कट जाता है।
राधिका बेटी, तेरे ससुराल वालों का फोन आया था, वो तो बड़ी परेशानी में है।
पापा, मैंने आपको सारी बात बताई तो है, वो सिर्फ नाटक कर रहे हैं।
नहीं बेटा, अब वो तेरा घर है, माना कि वो तेरे साथ कुछ खास अच्छे नहीं रहे, लेकिन धीरे धीरे सब ठीक हो जाएगा।
नहीं पापा, मैं उन्हें समझ गई हूँ तीन महीनों में।
बेटा बहुत परेशान है तेरी सास, मुझसे मदद मांग रही थी।
पापा प्लीज, आप उनकी कोई मदद मत करना, वो सिर्फ नाटक कर रहे हैं। मुझे भी यही लग रहा है, राधिका सही कह रही है। लेकिन गोविंद मन का साफ और काफी ईमानदार इंसान था। गोविंद नहीं जानता था कि मीना मगरमच्छ के आंसू रो रही है और परेशान होने का नाटक कर रही है।
बेटा तुम अभी छोटी हो, तुम्हें इतनी ज्यादा समझ नहीं है, तुम ये सब मुझ पर छोड़ दो।
ठीक है पापा, मैं तो आपको बता ही चुकी हूँ, बाकी आप देख लीजिए। अब राधिका सिर्फ अपनी पढ़ाई पर ध्यान देती थी और एग्जाम की तैयारी कर रही थी। एक महीना हो गया था, लेकिन उसके ससुराल वालों का कुछ अता पता नहीं था। अगले दिन गोविंद फिर से महेश को कॉल करता है
भाई साहब, मैंने आपके अकाउंट में दो लाख रुपए डलवा दिए हैं, हम आपका एहसान कैसे उतारेंगे? कोई बात नहीं भाई साहब, मुसीबत में हम आपके काम नहीं आएंगे तो क्या फायदा। ठीक है भाई साहब, जैसे ही मेरे पास पैसों का बंदोबस्त होगा मैं आपके पैसे वापस कर दूंगा। ठीक है, और आप राधिका को लेने कब आएंगे? बस जैसे ही सब ठीक होता है हम कुछ ही दिनों में आते हैं।
और कॉल कट जाती है। ये सब क्या है पापा, आपने उनको पैसे क्यों दिए?
बेटा तेरी जिंदगी का सवाल है, अगर हम उनके साथ सही रहेंगे तभी वो तुम्हारे साथ अच्छे से रहेंगे।
पापा वो लोग ऐसे ही नहीं हैं, आप बार बार अपना नुकसान कर रहे हैं, आप देख लेना फिर गायब हो जाएंगे।
नहीं, वो तुझे लेने आएंगे, उन्हें भी तुम्हारी जरूरत है। रचित भी तुम्हारे बिना बहुत उदास है।
अगर इतना ही उदास है, इतनी जरूरत है तो मुझसे एक दिन बात क्यों नहीं की?
वो बहुत परेशान है, उन्होंने अपना घर छोड़ा है और घर छोड़ना बहुत मुश्किल है।
आप मेरी बात नहीं समझ रहे हैं पापा। धीरे धीरे वक्त बीत जाता है। राधिका अपनी पढ़ाई में ध्यान देती है और वो कुछ सरकारी नौकरी के एग्जाम भी दे रही थी, लेकिन अभी तक राधिका के ससुराल वाले उसे लेने नहीं आए थे।
दो महीने हो गए और अब तो फोन भी नहीं लग रहा, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा क्या करूं।
मैंने आपसे कहा था ना, वो कभी नहीं आएंगे।
सब्र रख, सब्र का फल मीठा होता है।
मैं तो सब्र ही रख के बैठी हूँ। एक दिन राधिका शाम के वक्त बहुत खुशी से झूमती हुई आती है। राधिका के मम्मी पापा और भाई वहीं बैठे थे और अपने मम्मी पापा को गले लगा लेती है। अरे क्या हुआ बेटा, इतनी खुशी? हाँ मम्मी, मेरी नौकरी लग गई है। सच में?
वाह बेटा, हमें तुम पर गर्व है। बहुत बहुत बधाई हो राधिका, बहुत ही अच्छा हुआ।
हाँ thank you, मैं बैंक मैनेजर बन गई हूँ।
ये तो बहुत ही अच्छी बात है बेटा, अब तो तुम्हारे ससुराल वाले भी तुम्हें लेने आ जाएंगे।
पापा मेरी आपसे हाथ जोड़कर विनती है, मेरे ससुराल वालों तक ये खबर नहीं पहुंचनी चाहिए। क्यों बेटा, ऐसा क्यों कह रही है? पापा प्लीज मेरी बात मानिए, अगर मेरी नौकरी की बात सुनकर वो मुझको लेकर जाते हैं तो इसका मतलब उन्हें सिर्फ पैसों का लालच है।
हाँ ठीक कह रही है राधिका, हम उन्हें कुछ भी नहीं बताएंगे जब तक वो इसे लेकर नहीं जाते। ठीक है बेटा, मैं नहीं बताऊंगा जब तक तू नहीं कहेगी।
ठीक है पापा। राधिका अब बैंक मैनेजर बन गई थी और उसने नौकरी भी ज्वाइन कर ली थी। तो एक दिन राधिका के घर पर एक डाक आती है जो राधिका के लिए ही थी, और गोविंद जैसे ही उसे खोलता है उसके होश उड़ जाते हैं। उसमें तलाक के कागज थे जो राधिका के ससुराल वालों ने भेजे थे। लास्ट एपिसोड में आपने देखा कि राधिका के ससुराल वाले अचानक कहीं चले गए थे और राधिका अब मायके में रहकर पढ़ाई कर रही थी। वहीं एक दिन गोविंद के पास राधिका के ससुराल से फोन आता है जो परेशानी में होने का नाटक करते हैं और गोविंद उन्हें दो लाख रुपए दे देता है। राधिका की सरकारी नौकरी भी लग गई थी, लेकिन ये बात राधिका के ससुराल वालों को नहीं पता थी। और एक दिन अचानक राधिका को तलाक का नोटिस आता है। अब आगे बहुत ही अच्छा हुआ जो उन्होंने तलाक के कागज भेज दिए,
ये क्या कह रही हो बेटी?
मैंने आपको पहले ही कहा था पापा, वो लोग सही नहीं है। ऊपर से आपने उन्हें पैसे भी दे दिए, अब देख लिया।
हाँ पापा, आपको राधिका की बात माननी चाहिए थी।
हे भगवान, मेरी बेटी का तलाक हो जाएगा, अब क्या होगा? मम्मी आप ऐसे क्यों बात कर रही हैं? बल्कि आपको तो खुश होना चाहिए, मैं ऐसे गंदे लोगों से बच गई।
बेटा, शादी कोई मजाक का खेल नहीं है जो एक बार हो जाए तो तोड़ा नहीं करते।
पापा मैंने कुछ भी नहीं किया है, उन्होंने भेजा है ना ये तलाकनामा।
अभी तू इतनी समझदार नहीं है, तुझे नहीं पता कि तलाक होना कितनी बड़ी बात होती है।
अब हम क्या करेंगे, हमारी बेटी का तो घर ही खत्म हो गया।
तुम चिंता मत करो, मुझे उनसे बात करने दो।
वो आपसे बात नहीं करेंगे।
जब तक बात नहीं करेंगे तब तक तुम इस पर साइन भी नहीं करोगी।
ठीक है पापा, जैसा आप कहें। फिर राधिका वहाँ से चली जाती है। देखिए, मैं आपकी बात समझती हूँ कि बेटी का घर टूटने पर क्या गुजरती है, बहुत दुख होता है, लेकिन
लेकिन क्या गोमती, तुम्हें भी लग रहा है कि राधिका सही कह रही है?
हाँ, मुझे लग रहा है अब हमारी बेटी की सरकारी नौकरी भी लग गई है, अब वो कहीं भी मात नहीं खाएगी।
नौकरी मिलने से जिंदगी नहीं चला करती गोमती, परिवार भी जरूरी होता है।
लेकिन ये लोग बहुत ही लालची हैं, इन्होंने हमसे इतना पैसा और सामान ले लिया, और आप समझने की कोशिश तो कीजिए।
ठीक है, मैं सोचता हूँ इस बारे में।
अगले दिन गोविंद के पास राधिका के ससुर महेश का फोन आता है।
भाई साहब, ये सब क्या है? वही जो दिख रहा है। लेकिन आप ये सब क्यों कर रहे हैं? हमने आपके साथ कुछ गलत नहीं किया, पर आपकी बेटी इस घर में खुश रहती ही नहीं है। वो आपको पूरी सच्चाई थोड़ी ना बताएगी। क्या मतलब है आपका? वो तो अपना घर बसाना चाहती थी और अब तो उसकी सरकारी नौकरी भी लग गई है।
ये बात सुनकर महेश बहुत हैरान हो जाता है और उसके बात करने का लहजा बदल जाता है।
अच्छा, फिर अपनी बेटी को समझाइए ना कि ससुराल में कैसे रहा जाता है, उससे बात कीजिए। हमें कोई शौक नहीं है तलाक लेने का। हाँ, मैं उससे बात करूंगा। ठीक है, मैं आपसे बाद में बात करता हूँ।
इसके बाद महेश सारी बात मीना को बताता है और वो लोग भी हैरान हो जाते हैं कि राधिका की सरकारी नौकरी लगी थी।
मुझे दो फोन, मैं बात करती हूँ।
मम्मी, हमने तो बहुत बड़ी गलती कर दी है।
एक नंबर की बेवकूफ है उसकी फैमिली, उन्हें तो मैं बातों में ले लूंगी।
ठीक है मम्मी।
फोन करने की क्या जरूरत है, हम तो उनके घर ही चलते हैं और राधिका को यहाँ ले आते हैं।
अब तो नोट छापने की मशीन हाथ लग गई है हमारे।
अगले दिन ही राधिका के ससुराल वाले उसके घर पहुंच जाते हैं। मीना रोते हुए राधिका को गले लगा लेती है।
बेटी, जो हुआ उसे भूल जा, हम नहीं चाहते कि हमारे बेटे का तलाक हो।
बेटा, तू हमारे घर की लक्ष्मी है, हम तुझे लेने आए हैं।
इस रचित ने भी गुस्से में आकर तलाकनामा भेज दिया, मुझे तो पता ही नहीं था।
मुझे माफ कर दो राधिका, तुमसे दूर रहकर ही मुझे पता लगा कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। बहुत अच्छा हुआ जो आप आ गए।
कैसे ना आते भाई साहब, बहू को लेने तो आना ही था।
अब तो हमारी मुसीबत के दिन भी निकल गए हैं।
लेकिन राधिका अच्छे से जानती थी कि ये सब लोग नाटक कर रहे हैं। मुझे कहीं भी नहीं जाना है।
ऐसे मत बोल बेटी,
जो भी हमसे हुआ उसके लिए हमें माफ कर दे। आज के बाद तुझे कोई कुछ गलत नहीं कहेगा। नहीं आंटी जी, मुझे नहीं जाना। आंटी बेटी, मैं तो तेरी सास हूँ। नहीं, आप मेरी सास नहीं हैं। अभी एक मिनट में आती। तभी राधिका अपने कमरे में जाकर वापस आती है और तलाकनामा रचित के हाथ में दे देती है। ये लो, इस पर मैंने साइन कर दिए हैं। अब आप लोग यहाँ से जा सकते हैं।
ये क्या कर रही है बेटी? मैंने तुझे कहा था ना मत करना साइन।
पापा आप बहुत भोले हैं, आप इनकी बातों में आ रहे हैं, लेकिन मैं नहीं आऊंगी।
बेटा तेरा तलाक हो गया तो तुझसे कोई शादी नहीं करेगा।
आप समझाइए ना इसे, ये अभी नादान है।
बेटा एक बार फिर से सोच ले। मम्मी आप तो सब जानती हैं ना, आप तो समझती हैं ना। हाँ बेटी, लेकिन फिर भी एक बार तलाक का दाग लग गया तो? लग गया तो लग गया, सिर्फ मेरी नौकरी लग गई है इसलिए ये लोग मुझे लेने आ गए।
बहुत अपमान हो रहा है भाई साहब, अभी तो हम जा रहे हैं, लेकिन आप इसे समझा देना कि ससुराल में रहे।
हाँ, अभी वो बहुत गुस्से में है, हम इंतजार करेंगे।
इसके बाद राधिका के ससुराल वाले वहां से चले जाते हैं।
राधिका ये सब क्या है बेटा, नौकरी लग गई तो तुम तो बिल्कुल ही बदल गई हो।
ऐसी बात नहीं है पापा, आप कभी मेरी बात नहीं सुनते।
क्या सुनूं बताओ?
आप एक आखिरी काम कीजिए, दो दिन बाद मेरे ससुराल में फोन करके कहना कि राधिका को ले जाओ और साथ में ये भी कहना कि मैंने नौकरी छोड़ दी है, और फिर देखना वो क्या कहते हैं।
बहुत ही अच्छा तरीका है ये तो।
गोविंद भी राधिका की बात से सहमत हो जाता है। तो दो दिन बाद गोविंद फोन करके राधिका के ससुराल वालों को घर बुला लेता है।
बहुत अच्छा हुआ जो राधिका को समझ आ गई।
हाँ बहन जी, मैंने सब अच्छे से समझा दिया है, अब ये ससुराल में अच्छे से रहेगी।
मम्मी जी मुझे माफ कर दीजिए, नौकरी लगने की वजह से मैं थोड़ी घमंडी हो गई थी।
कोई बात नहीं बेटा।
बेटी अच्छे से घर का काम करना, अब तेरी नौकरी भी नहीं है, घर को संभालना, सबकी सेवा करना।
क्या मतलब नहीं है नौकरी?
नौकरी छोड़कर ही तो घर को अच्छे से संभाल सकेगी ना, तो इसने नौकरी छोड़ दी है।
ये क्या किया तुमने, नौकरी क्यों छोड़ दी? बेवकूफ हो क्या? चलो यहाँ से, कोई जरूरत नहीं है इसे वापस लेकर जाने की।
<laughs> देखा पापा, मैंने कहा था ना।
हाँ बेटा, तू हर बार सही थी, मुझे ही नहीं समझ में आई।
अब आप लोग यहाँ से जाइए, हमें आपसे कोई रिश्ता नहीं रखना। और गोविंद उनको घर से बाहर निकाल देता है।
जाते जाते आखिरी बात सुन लीजिए, मेरी बेटी ने नौकरी नहीं छोड़ी है, ये तो हम देख रहे थे कि आप क्या कहते हैं।
मीना और महेश ये सुनकर हैरान हो जाते हैं, लेकिन वो समझ गए थे कि अब राधिका उनके हाथ से जा चुकी है।
कोई बात नहीं, मेरे बेटे के लिए तो बहुत लड़कियां मिल जाएंगी। आपकी बेटी की तरह मेरा बेटा लंगड़ा नहीं है।
जाइए जाइए, और जो भी सामान दिया है ना उसे वापस ले लूंगा, चिंता मत कीजिए।
क्या मतलब?
मतलब यही कि आपकी पुलिस रिपोर्ट कर दी है, एक एक चीज मुझे मेरे घर में मिलनी चाहिए, बाकी हम कोर्ट में मिलेंगे।
कुछ दिन बाद शाम के वक्त घर की बेल बजती है। गोविंद दरवाजा खोलता है और वो एकदम से डर जाता है। सामने पुलिस की दो गाड़ियां खड़ी थीं।
ये क्या, इतनी पुलिस यहाँ क्यों आई है?
ये सब क्या हो रहा है, हे भगवान।
अब क्या हो गया? कहीं राधिका के ससुराल वालों ने कोई झूठा इल्जाम तो नहीं लगाया?
तभी एसपी रोहित गाड़ी में से बाहर निकलता है। उसके साथ चार पुलिस वाले भी थे।
क्या हुआ साहब? सर क्या हुआ?
सब लोग बहुत डरे हुए थे। तभी एसपी घर के अंदर आकर सोफे पर बैठ जाता है और दो पुलिस वाले उसके दोनों तरफ खड़े थे। तभी राधिका आती है। सर आप अचानक यहाँ कैसे?
क्या तुम इनको जानते हो बेटा?
नहीं पापा, जानती तो नहीं हूँ, लेकिन ये दो चार बार किसी काम से हमारे बैंक में आए हैं।
आज मैं बैंक के काम से नहीं, किसी बहुत जरूरी काम से आया हूँ।
तो बताइए।
अंकल जी आप यहाँ आइए, बैठिए, मुझे आपसे कुछ बात करनी है। क्या हमारे घर में किसी ने कुछ गलत काम किया है? नहीं, असल में मैं तीन चार महीनों से आपकी बेटी को देख रहा हूँ और मैं उससे प्यार करता हूँ, उससे शादी करना चाहता हूँ।
ये सुनकर राधिका हैरान हो जाती है, लेकिन गोविंद, गोमती और नकुल बहुत ही खुश थे। उन्हें यकीन नहीं हो रहा था कि शहर का एसपी राधिका से शादी करना चाहता है।
आप चिंता मत कीजिए, मैं राधिका के बारे में सब कुछ जानता हूँ। मैंने बहुत सोच समझ कर ही डिसीजन लिया है।
पहले तो राधिका नहीं मानती, लेकिन सबके समझाने पर वो मान जाती है। कुछ ही दिनों में राधिका की शादी रोहित से हो जाती है और अब वो शादीशुदा जिंदगी में बहुत ही खुश थी। वहीं पुलिस की मदद से रचित और उसके परिवार वालों ने सारा सामान भी राधिका के घर लौटा दिया था। Thanks for watching.